हेलो दियर स्टुडेंट, हम पढ़ रहे थे चैप्टर, टैंजेंट, आज हम उसकी कंस्ट्रक्शन 5 पढ़ेंगे कंस्ट्रक्शन 5, to construct a pair of tangents to a circle from an external point P when its center is not known कोई हमें एक circle दिया गया है इस कंस्ट्रक्शन में और उसके बाहर कोई point है P कि उस P से होकर जाने वाली दो tangent हमें draw करनी है, tangent का pair हमें draw करना है जो point P से जाकर मिलता है और यह जो circle है इसका center हमें नहीं पता है यह important रचना है, इसको आप द्यान से देखेंगे सबसे पहले यह construction थोड़ी बड़ी करके मुझे आपको दिखानी होगी सबसे पहले एक circle हम draw करेंगे, थोड़ा बड़ा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए इसका हमें center नहीं पता है और इसके बाहर एक point है P जिससे होकर जाने वाली दो tangent हमें draw करनी है तो सबसे पहले हम इसके circumference पर कोई तीन points draw करेंगे यह हो गया A और same same distance पर दो point और लेंगे यह हो गया A, B और C अब A को P से मिलाएंगे अब B को भी P से मिलाएंगे और C को भी P से मिलाएंगे जब हमने A, B और C को P से मिलाएंगे अब दूसरी साइड circumference की तीन points और मिले नहें D, E, F अब इनको आपस में मिलाएंगे सबसे पहले A से D और F को मिलाएंगे य्रिष्ट को अब तर F को भी P से मिलाएंगे अब E को B और C से मिलाएंगे यानि कि हमें जो midpoint था उसको opposite upper और lower point से joint करना है इसी तरह से इसके अपोजिट और lower point से joint करना है यहां पर एक पॉइंट आएगा जी और यहां पर हग एच जो आपस में क्रोस हो रहे हैं इनको हम आपस में मिलाएंगे G और H को मिलाएंगे और उपर circumference तक draw करेंगे और नेचे circumference तक draw करेंगे यह हमारे पास एक point आया Q और R Q और R को P से मिलाएंगे करेंगे